वल्कम बेक गाईज यहरा आएम हीमनत और यू आर वाचिंग एच सी टेक तो यह नाम भी आप पहली बार सुन रहे होंगे आप न्यू चैनल यह उपन किया है मैंने एच सी टेक के नाम से तो इसमें मैं आपको जो भी चीजे में वाई करूँगा उन चीजों के बारे में बत दूँगा उसका अंबॉक्सिंग वगर दिखा दूँगा और रिवी वगरा कर दूँगा और जो भी चीजे होंगी उनके बारे में बताऊंगो तब बैसिकली यह सिर्फ टेक के लिए होने वाला है तो जो भी मेरे अधर चैनल से बंदे यहां पर आए हैं प्लीज इस्टाग्राम पर अभी अप्लोड कर दे रहा हूं आप जाकर चेक कर सकते हो और हो सकता है जब इस पर एक के सब्सक्राइबर हो जाएंगे तब मैं इस पर वीडियो अप्लोड कर दूँगा थोड़ सा आपको मलब देखने में प्रॉब्लम आ सकती है जासके मैंने कल भी पताया था क्योंकि मेरे पाथ सभी माइक वगरा और यह सब चीजे नहीं है लाइटनिंग बैटर नहीं है बट जो चीज मैंने ली है उसके बारे में आपको पता चल जाएगा कि मैंने कौन सा PC लिया है कितने स्पेक्स वगरा है कितने का है वो सब मैं आपको बता दूँग और आप लोग भी जो भी जानते हो कि या गेम्स वगरा भी कैसे डाउनलोड करने है कहां से करने है कौन सी वेबसाइट वगरा होती है या PC के बारे में भी जो भी नॉलेज रखते हो तो प्लीज मुझे कॉमेंट्स करकर बताते रहना क्योंकि मैं आप लोगों के द्वारा ही ज्यादा से ज्यादा चीज़े सीखूंगा क्योंकि मेरा फर्स टाइम है मैं आज तक PC वगरा मलब चलाए हैं लेकिन खोल के कभी भी नहीं देखा है तो मेरे लिए फर्स टाइम है मुझे नहीं पता कौन सी चीज कहां लगती है किस चीज को क्या बोला जाता है इंफेक् काफी ज्यादा सपोर्टिंग है तो बहुत सपोर्ट करते हो तो प्लीज यहाँ पर अभी आपको एक्च्यल में रियल सपोर्ट दिखाना पड़ेगा क्योंकि यह मैं भी मनता हूं कि यह चैनल थोड़ा सा भी स्टार्टिंग स्टेज में है आपको हो सकता है वीडियो देखने में उतना एंटर्टेन ना हो या मज़ा ना है बट टाइम टू टाइम जैसे मेरे पास चीजे आती चलेंगी सेटप तयार होगा उसके बाद आप कोई क्वाल्टी वीडियो देखने को मिला करेंगी वो सब तो अर्णिंग पर डिपेंड करता क्योंकि अभी इसको भी मॉनिटाइज होने में काफी टाइम लग जाएगा तो बस सपूर्ट बनाए रखे और वन के सब्सक्राइबर दोस्तों जरूर से करवाने ना तभी आपको आज ही हो सकता है मैं वीडियो अप्लोड कर दूँ अरना तो थोड़ा सा टाइम लग जाएगा तो जल्दी से वन के सब्सक्राइबर कराइए हम फिल मिलते हैं नई वीडियो के साथ जो की पीसी के अन्बॉक्सिंग होगी तो तब तक लिए गुडबाय दूस्तों